Hello and welcome to our YouTube channel make the life bright. Students, हम लोग देख रहे थे Electricity चैप्टर जो कि क्लास 10th का टॉपिक था और ये हमारा उस चैप्टर से रिलेटेड सेकंड वीडियो है। फर्स्ट वीडियो में हम लोग इलेक्ट्रिक करंट को देखे थे, पोटेंशियल डिफरेंस को देखे थे, चार्ज को देखे थे, ओके, और उन सारे के एसआई यूनिट को देखे थे और किस तरीके से करंट को मेज़र किया जाता, पोटेंशियल डिफरेंस को मेज़र किया जाता, इन टॉपिक को कवर किए थे। सेकेंड वीडियो में हम लोग देखेंगे ओम्स लॉ और इसके आगे वाले पार्ट को, जैसे कि resistance, connection of resistance means की सीरीज और पैरेलल, इतना हम लोग इस टॉपिक में कवर करेंगे और थर्ड पार्ट में इस पूरे चैप्टर में को कवर कर देंगे। ठीक है, जो भी रेस्ट ऑफ द पार्ट इस वीडियो के अलावा बच जाएगा उसको हम लोग इसके बाद वाले वीडियो में कवर करेंगे। ठीक है, देखिए ओम्स लॉ हम लोगों को समझना है। ओम्स लॉ को मैं आपको एक एग्जांपल देता हूं। जैसे पोटेंशियल डिफरेंस मैं पिछले क्लास में आपको समझाया था तो उसमें एक दो वेसल्स मैं लेकर के समझाया था। ठीक है, मान लेते हैं यहाँ पर दो कंडीशन है, एक कंडीशन ए है और दूसरा बी है। ठीक है, कंडीशन ए में दो वेसल्स हैं, वन और टू। ठीक है, ये वन और ये टू हो गया। इसमें भी दो वेसल्स हैं, ठीक है, और ये भी एक दूसरे से कनेक्टेड है कुछ इस तरीके से, और इसमें भी ये फर्स्ट वेसल्स है और ये सेकंड वेसल्स है। ठीक है, अब देखिए तो अगर हम बोलें कि फर्स्ट वेसल कंडीशन ए और बी दोनों में सेम लेवल है वाटर का, ठीक है, लेकिन अगर सेकंड वेसल्स की बात करें तो कंडीशन ए में मान लेते हैं यहाँ तक पानी है और बी की अगर बात करें तो हम मानते हैं यहाँ तक पानी है। ठीक है, ओके। अब देखिए आपसे अगर मैं ये क्वेश्चंस करूं कि फ्लो ऑफ वाटर का स्पीड किस कंडीशन में ज़्यादा होगा, इट मीन्स ए में या बी में, तो आप यहाँ बोलेंगे कि सर यहाँ पर जो डिफरेंस है ये दोनों के हाइट का डिफरेंस वो कम है, और यहाँ पर ये दोनों का हाइट का डिफरेंस चूँकि ये यहाँ तक है और ये यहाँ तक है तो हाइट यहाँ ज़्यादा है, इट मीन्स कि बी में फ्लो ज़्यादा होगा, फर्स्ट वेसल से सेकेंड वेसल्स में वाटर का फ्लो ज़्यादा होगा। ओम्स लॉ भी कुछ इसी तरीके का है। यहाँ पर फ्लो ऑफ क्या होता है, जैसे देखिए V is directly proportional to I, जो अभी आप पढ़ने वाले हैं, तो ये पोटेंशियल डिफरेंस होगा। तो इससे कैसे ये कनेक्टेड है इस चीज़ को समझिए। मेरा कहना ये है कि पोटेंशियल डिफरेंस जितना ज़्यादा होगा उतना ही फ्लो ऑफ करंट भी ज़्यादा होगा। जैसे कि यहाँ पर डिफरेंस इन दोनों का जितना ज़्यादा था या फिर इसका लेवल जितना ज़्यादा था उतना ही स्पीड भी ज़्यादा था फ्लो ऑफ वाटर का, वैसे ही यहाँ पर भी है। अब हम लोग इसके स्टेटमेंट को देखते हैं। ठीक है, देखिए दिया गया Ohm's law is a relationship between the potential difference across a conductor and the current flowing through it.
अगर किसी कंडक्टर के बारे में बात करें तो हमारे पास दो चीज़ उसमें होगा, एक तो पोटेंशियल डिफरेंस होगा और दूसरा उसमें फ्लो कर रहा होगा करंट। तो ओम्स लॉ क्या है? ओम्स लॉ रिलेशन है, किसके बीच का रिलेशन है? तो potential difference and current flowing through it. It means conductor में करंट जो फ्लो हो रहा है वो और पोटेंशियल डिफरेंस के बीच का एक रिलेशन है। अब ये कहता क्या है? तो दिया गया है Ohm's law state states that the current flowing through a conductor is directly proportional to the potential difference. मतलब कि जो करंट फ्लो हो रहा वो डायरेक्टली किसके प्रोपोर्शनल होगा? पोटेंशियल डिफरेंस के, between its end provided its temperature remain constant. तो पहला तो ये चीज़ आप देख रहे हैं, इसमें दो पॉइंट आ गया। पहला तो ये कि जो डायरेक्टली प्रोपोर्शनल क्या होगा, करंट डायरेक्टली प्रोपोर्शनल होगा पोटेंशियल डिफरेंस के, और दूसरा कंडीश-, कंडीशन ये होना चाहिए कि टेम्परेचर कांस्टेंट होना चाहिए, क्योंकि अगर टेम्परेचर वैरी करता है तो इसमें भी वेरिएंस क्रिएट होता है। क्योंकि अभी जस्ट आर के बारे में आप पढ़ने वाले हैं, रेजिस्टेंस के बारे में, तो रेजिस्टेंस वैरी करता है टेम्परेचर को अगर आप वैरी करेंगे तो, ठीक है। अब आगे थोड़ा और डिटेल में देखते हैं। तो यहाँ पर ये कहा गया कि V is directly proportional to I, ठीक है, ओके। यहाँ पर ये दोनों मैं लिख दिया हूँ। आई जैसे अगर स्टेटमेंट अगर देखेंगे तो current flowing through a conductor लिखा रहता है, ठीक है, लेकिन जब भी आप प्रूफ करते हैं या फिर जब एक्सप्रेशन लिखते हैं तो V is directly proportional to I लिखते हैं, ठीक है। अब देखिए अगर मैं ये कहूँ कि V is directly proportional to I, तो प्रोपोर्शनैलिटी कांस्टेंट को, अ, प्रोपोर्शनल, एज अ प्रोपोर्शनैलिटी कांस्टेंट यहाँ पर एक टर्म इंट्रोड्यूस होता है जो कि क्या है, आर है, ठीक है। मतलब कि ये प्रोपोर्शनैलिटी को हटाने के लिए प्रोपोर्शनैलिटी कांस्टेंट का यूज होता है, और यहाँ पर प्रोपोर्शनैलिटी कांस्टेंट क्या है, आर है। आर को हम लोग क्या कहते हैं, तो रेजिस्टेंस कहते हैं, ठीक है, रेजिस्टेंस कहते हैं, ठीक है। आई थिंक ये चीज़ आपको समझ आ रहा होगा, ओके। अब आगे हम लोग रेजिस्टेंस के बारे में भी डिटेल में पढ़ेंगे, बस अभी जो आप पढ़ रहे हैं इट मीन्स कि ओम्स लॉ, इसको समझने का प्रयास कीजिए। दिया गया है इसके बाद क्या, where R is constant called resistance, जो कि मैं आपको बता दिया, for a given metallic wire at a given temperature, ठीक है। टेम्परेचर ये जरूर से जरूर आप मेंशन कीजिएगा, टेम्परेचर रिमेन कांस्टेंट होना चाहिए ओम्स लॉ में। अगर टेम्परेचर अगर कांस्टेंट नहीं रहा तो ये जो कंडीशन है या फिर जो V is directly proportional to I, ये फॉलो नहीं हो पाएगा, ठीक है। चलिए आगे की ओर बढ़ते हैं। अब यहाँ दिया गया verification of Ohm's law. Verification of Ohm's law कैसे, देखिए पहले मैं आपको समझाता हूँ। जैसे एक सर्किट है आपके पास, मान लेते हैं कि ये हमारे पास सर्किट है, इधर पॉजिटिव चार्ज और इधर नेगेटिव चार्ज, इधर मान लेते हैं की है, की या फिर आप स्विच जो भी कहें, ठीक है। और यहाँ पर हम मान लेते हैं कि एक रेजिस्टेंस है, रेजिस्टेंस या फिर बल्ब आप मान लो, ठीक है। रेजिस्टेंस को आप अभी नहीं समझ पा रहे हैं तो आप सिर्फ बल्ब, बल्ब उसको मानिए। अब देखिए तो यहाँ पर अगर एक हम सेल लगाए हैं, अगर इसको वेरीफाई करना है तो एक आप सेल लगाइए, ठीक है, एक सेल लगाइए और इसमें से क्या आप ऑब्जर्व करिए, देखिए यहाँ पर दिया गया first, first use one cell and note the current I, I in the ammeter and the potential difference V in the voltmeter. अच्छा, एक चीज़ और आप इससे पहले पढ़ चुके हैं कि आमीटर को हम लोग सीरीज में कनेक्ट करते हैं और वोल्ट मीटर को पैडलर में कनेक्ट करते हैं। आमीटर में लो रेजिस्टेंस होता है और वोल्ट मीटर का रेजिस्टेंस हाई होता है, ठीक है। तो वहाँ पर रेजिस्टेंस के बारे में थोड़ा बहुत देखे थे, अभी हम लोग डिटेल में बात करेंगे उसके बारे में। तो ये यहाँ कहा जा रहा है कि एक सेल को लगा करके आप आमीटर के हेल्प से आई को मेज़र कर लीजिए और पोटेंशियल डिफरेंस को वोल्ट मीटर के माध्यम से मेज़र करिए और नोट कर लीजिए। मान लेते हैं वी वन कुछ आया और आई वन कुछ आया, ठीक है। उसके बाद फिर क्या कीजिए, इस सेल को बढ़ाइए, यहाँ पर दो सेल कर दीजिए। तो अब की बार फिर से आप मेज़र करेंगे तो we to आएगा और आई टू आएगा, ठीक है। फिर आप तीन कर दीजिए, इसको एक और बढ़ा दीजिए इसमें, तो अब की बार हो सकता है वी थ्री आए और आई थ्री आए। अब ये हमारे पास एक डेटा आया, ठीक है। मैं इसको इस तरीके से लिख देता हूँ, वी वन आई वन, फिर वी टू आई टू और फिर वी थ्री आई थ्री, ठीक है। ये हमारे पास एक, अ, टेबल बना। इस टेबल की हेल्प से आप इसका ग्राफ बनाइए। अगर आप ग्राफ बनाएंगे तो आप देखेंगे कि एक लीनियर ग्राफ बनेगा, एक स्ट्रेट ग्राफ बनेगा, ठीक है। मैं अभी ग्राफ आपको दिखा देता हूँ, पहले यहाँ पर जो मैं लिखा हूँ उसको मैं आपको समझा देता हूँ। दिया गया है setup the circuit as shown in the circuit diagram. नीचे में सर्किट आपको मैं दिखा देता हूँ, अभी पहले दिखा देता हूँ ये, ठीक है, ऐसा कुछ, ओके। पहले ये देखते हैं, इसके बाद फिर वो भी हम लोग समझेंगे। उसके बाद दिया गया first use one cell and note the current I in the ammeter and potential difference V in the voltmeter across the nichrome wire A B. Nichrome wire वहां लगाया गया था और उसके कॉरस्पॉन्डिंग या फिर अक्रॉस आप आमीटर के मदद से आई को मेजर कर लीजिए और वोल्ट मीटर के मदद से, अ, पोटेंशियल डिफरेंस को मेजर कर लीजिए। Repeat by using two cell, three cell, four cell and note the reading in ammeter and voltmeter. फिर दो सेल लगाइए, फिर तीन सेल लगाइए, फिर चार सेल, और उससे जो रिजल्ट ऑब्टेंट हो रहा है आमीटर और वोल्ट मीटर में उसको आप नोट कर लीजिए। Then plot a graph between the current, और फिर उसको क्या करिए कि प्लॉट करिए, जो आपके पास डेटा आया उसको ग्राफ पे भी, अ, भी और आई या फिर करेंट और पोटेंशियल डिफरेंस के ग्राफ पर प्लॉट करिए।
The graph will be a straight line. ठीक है, this show that the current flowing through a conductor is directly proportional to the potential difference across its end. अब ये कैसे वेरीफाई किया, तो देखिए मैं यहाँ पे थोड़ा और समझाता हूँ। जब आप ये ग्राफ बनाए तो ये लीनियर ग्राफ बना, और अगर लीनियर ग्राफ बना इट मीन्स कि ये इस चीज़ को शो कर रहा है कि जिस रेशियो में पोटेंशियल डिफरेंस बढ़ रहा है उसी रेशियो में करंट भी बढ़ रहा है। इट मीन्स कि वी और आई एक दूसरे के क्या है, डायरेक्टली प्रोपोर्शनल है। ठीक है, तो यहाँ से ये क्या हो जाता है, वेरीफाई हो जाता है। ठीक है, वेरीफाई हो जाता है। यहाँ पर ये एक सर्किट बनाया गया था, यहाँ पर रॉस्टेड आर रॉस्टेड को यूज़ किया गया। रॉस्टेड क्या होता है इसको हम लोग आगे थोड़ा सा डिस्कस करेंगे। यहाँ पर वोल्ट मीटर पैडलर में लगा दिया गया है, ये सीरीज में कनेक्ट किया गया है। यहाँ पर आपका की है या फिर स्विच है, और यहाँ पर एक से ज़्यादा सेल एक एक करके ऐड किया जा रहा है। ठीक है, और उसके बाद जो डेटा था उसको नोट करके ये ग्राफ बनाया गया था। ठीक है, आई थिंक आपको ये बहुत अच्छे से क्लियर हो गया होगा। चलिए आगे की ओर बढ़ते हैं। अब हम लोग जो अभी इंट्रोड्यूस किए थे, जैसे V is equal to I R, तो यहाँ से R is equal to क्या आया, V by I। तो एक यहाँ से R जो रेजिस्टेंस इंट्रोड्यूस हुआ था ओम्स लॉ में वो क्या था, इस चीज़ को समझते हैं। दिया गया है resistance is a property of content, uh, conductor due to which it resist the flow of electric current through it. कहने का मतलब ये है कि रेजिस्टेंस जो है वो एक प्रॉपर्टी है और ये सारे कंडक्टर में होता है। किसी का रेजिस्टेंस कम होता है तो किसी का ज़्यादा होता है। ये क्या है, तो फ्लो ऑफ इलेक्ट्रिक करंट को रेसिस्ट करने का एक प्रॉपर्टी होता है, रोकने का एक प्रॉपर्टी होता है। ठीक है, a conductor that is used to resist, uh, sorry, a component है, a component that is used to resist the flow of electric current in a circuit is called resistor. और वो कंपोनेंट जो रेसिस्ट करता है फ्लो ऑफ इलेक्ट्रिक करंट को, उसको क्या कहते हैं, रेसिस्टर कहते हैं। मतलब रेजिस्टेंस प्रॉपर्टी और रेजिस्टर कंपोनेंट है। ठीक है, अब आगे की ओर बढ़ते हैं। In practical application resistors are used to increase और डिक्रीज द इलेक्ट्रिक करंट। मतलब नॉर्मली अगर देखा जाए तो किसी भी चीज़ में रेजिस्टर का यूज होता है, या तो आपको करंट को बढ़ाना, फ्लो ऑफ करंट बढ़ाना या फिर घटाना है, तो आप किस चीज़ का यूज़ करेंगे, रेजिस्टर्स का यूज़ करेंगे। ठीक है, अब यहाँ से हम लोग देखें कि according to Ohm's law V is, R is equal to V by I. अच्छा, V पोटेंशियल डिफरेंस और I करंट है। ठीक है, V का ऐसा यूनिट क्या होता है, वोल्ट, और I का क्या होता है, एम्पियर। ठीक है, तो V बाई I को यहाँ नया, अ, इंट्रोड्यूस किया गया एक यूनिट जिसको हम लोग कहें ओम।
ओम को कुछ इस तरीके से रिप्रेजेंट करते हैं, ठीक है। तो the SI unit of resistance is ohm, ठीक है। अब आगे की ओर बढ़ते हैं। दिया गया if the potential difference across the two end of wire is 1 volt and the current flowing through it is 1 ampere, then the resistance R of the current is 1 ohm. अगर 1 वोल्ट हो और यहाँ पर 1 एम्पियर हो, यहाँ पर क्या क्या कहा गया है, टू वायर के बीच का जो पोटेंशियल डिफरेंस है across the two end of wire, two wire नहीं, किसी एक वायर के दो एंड का पोटेंशियल डिफरेंस 1 वोल्ट है और and current throwing, uh, current flowing through it is 1 ampere, then the resistance of the conductor is 1 ohm, ठीक है। चलिए आगे की ओर बढ़ते हैं। रेजिस्टेंस, रेजिस्टेंस कुछ इस तरीके से, अ, दिया हुआ है यहाँ पर रेजिस्टेंस, इसको कलर कोडिंग के माध्यम से रिप्रेजेंट किया जाता है कि कितना का रेजि-, मतलब कितना ओम का रेजिस्टेंस है। इसको आगे आप लोगों को पढ़ना है, ठीक है। यहाँ पर क्या दिया गया है, the current flowing through a resistor is inversely proportional to the resistance. Current जो फ्लो होता है रजिस्टर में वो इन्वर्सली प्रोपोर्शनल होता है किसके, रेजिस्टेंस के, ठीक है। इस टर्म को हम लोग आगे जस्ट अभी प्रॉपर्टी जब देखेंगे तब हम लोग देखेंगे, ठीक है। यहाँ पर पहले ये आपके लिए काफ़ी ज़्यादा इंपॉर्टेंट है, factor on which the resistance of a conductor depend. तीन चीज़ों पर डिपेंड करता है, क्या क्या, लेंथ पर डिपेंड करता है, एरिया ऑफ क्रॉस सेक्शन पर डिपेंड करता है और मटेरियल ऑफ द कंडक्टर पर डिपेंड करता है। मान लेते हैं ये वायर है, ठीक है, ये वायर है, तो ये जो पार्ट है, ये वाला पार्ट, ये जो सर्कुलर जो पार्ट है उसको हम लोग क्या कहेंगे, area of cross section, area of cross section, ठीक है, ये एरिया ऑफ क्रॉस सेक्शन। और ये जो वायर, ये जो है इसको हम लोग लेंथ कहेंगे, मतलब लेंथ ऑफ वायर इसको, ये तो नॉर्मल लेंथ तो खैर आप समझ रहे हैं। एरिया ऑफ क्रॉस सेक्शन का मतलब ये जो फ्रंट पार्ट, ये जो सर्कुलर देख रहे हैं वो, ठीक है। अब तीसरा है material of the conductor. Material of the conductor मतलब कि किस मटेरियल का बना हुआ है, इस चीज पर भी डिपेंड करता है रेजिस्टेंस। अब कैसे कैसे डिपेंड करता है, एक एग्जाम्पल मैं आपको समझाता हूँ। मान लेते हैं कि ये वायर है, ठीक है। अब एक वायर क्या लीजिए, एक छोटा सा वायर लीजिए और उसमें करंट को सप्लाई करिए और दूसरे एंड में बल्ब को जोड़ दीजिए, ठीक है। तो आप देखेंगे कि बहुत बढ़िया से ग्लो करेगा बल्ब। वही अगर एक्सपेरिमेंट आप 2-3 किलोमीटर लंबा वायर के साथ कर रहे हैं, मतलब सेम वायर सेम है लेकिन उसका लेंथ जो है वो 2-3 किलोमीटर लंबा है और 2-3 किलोमीटर के बाद एक बल्ब को आप उससे कनेक्ट करते हैं, तब आप देखेंगे कि बहुत अच्छे से ग्लो नहीं कर पाएगा, क्योंकि वहाँ पर रेजिस्टेंस एक तो ऑलरेडी पहले ही से ज़्यादा हो गया, वायर के लेंथ के कारण रेजिस्टेंस बढ़ गया, ठीक है। अब यहाँ से मैं ये समझाना चाह रहा हूँ कि जैसे कि अभी आप पढ़ेंगे कि आर जो है वो लेंथ के डायरेक्टली प्रोपोर्शनल होगा या इन्वर्सली होगा, इस चीज़ को आप खुद से समझ पाएँ, ठीक है। तो आप ये ऑब्जर्व कर पा रहे हैं कि जितना लेंथ आप बढ़ा रहे हैं तो आप क्या ऑब्जर्व कर पा रहे हैं कि वहाँ से रेजिस्टेंस ज़्यादा होने के कारण करंट हम लोगों को क्या मिल रहा है, कम मिल रहा है, ठीक है। आई थिंक ये चीज़ आपको समझ आ रहा है। लेकिन क्रॉस सेक्शन एरिया के साथ अलग है, जैसे जैसे क्रॉस सेक्शन अगर बढ़ा देंगे तो फ्लो ऑफ चार्जेस तो और बढ़िया से होगा ना, और जैसे जैसे आप सॉरी क्रॉस सेक्शन एरिया को बढ़ाएंगे तो फ्लो बहुत इजीली हो जाएगा, मतलब कि यहाँ पर रेजिस्टेंस के ये इन्वर्सली हो जाएगा, ठीक है। अब देखिए थोड़ा सा यहाँ पर ये दिया गया है resistance is directly proportional to the length of the conductor, अभी जस्ट मैं आपको समझाया, and inversely proportional to the area of cross section of conductor. मतलब यहाँ आप एल एल इसको कर लो, ठीक है, आई जैसा अगर आपको लग रहा हो तो इसको एल कर लो, ठीक है। तो यहाँ से मैं ये कह रहा हूँ कि आर जो है वो डायरेक्टली प्रोपोर्शनल है लेंथ के, और आर जो है वो इन्वर्सली प्रोपोर्शनल है एरिया के। अगर ये दोनों को मैं कंबाइन करूं तो हमारे पास जो रिजल्ट आएगा R is directly proportional to L by A, ठीक है। अब यहाँ पे फिर से प्रोपोर्शनैलिटी कांस्टेंट को यूज़ करेंगे और वो प्रोपोर्शनैलिटी कांस्टेंट यहाँ पर आप देख पा रहे हैं रो है, ठीक है, जिसको हम लोग आगे पढ़ेंगे इसके बारे में रेजिस्टिविटी कहेंगे, ठीक है। खैर तो यहाँ पर प्रोपोर्शनैलिटी कांस्टेंट यूज़ हो गया और ये हमारे पास आया R is equal to rho L by A, ठीक है, ये रेजिस्टिविटी हो गया, ठीक है। और ये रेजिस्टिविटी क्या है इस चीज़ को थोड़ा समझिए। जैसे तीसरा जो हमारा ये एल और ए, ये तो पहला और दूसरा जो हो गया डिपेंड जिस पर कर रहा था, तो ये लेंथ हो गया और ये क्रॉस सेक्शन एरिया हो गया। मटेरियल के बारे में तो हमने बात ही नहीं करा। तो मटेरियल के बारे में अगर देखा जाए तो मटेरियल ही रेजिस्टिविटी को रिप्रेजेंट करता है। जिसका रेजिस्टिविटी कम होगा उसमें स्मूथली पास होगा इलेक्ट्रिक करंट, और जिसका हाई होगा उसमें बहुत धीरे धीरे पास करेगा, ठीक है। खैर इसके बारे में और डिटेल में हम लोग आगे अभी देखेंगे, ठीक है। रेजिस्टिविटी के बारे में दिया गया है, देखिए यहाँ पर बहुत डिटेल में मैं लिख दिया हूँ। Where rho is a constant of proportionality called resistivity of material of the conductor, जो कि मैं आपको बता चुका, ठीक है। इसका ऐसा यूनिट अब क्या होगा इस चीज़ को आप समझिए जरा, ठीक है। देखिए तो मैं अभी जो बताया वो r is equal to क्या था, रो एल बाई ए, अगर मैं रो को अगर मैं सॉल्व करूं तो rho is equal to R into A by L होगा, ठीक है। अगर ऐसा होगा तो आप देखिए कि यहाँ पर आर का क्या होता है, ओम होता है, ठीक है, और एरिया का मीटर स्क्वायर होता है और लेंथ का मीटर होता है, ठीक है। तो ये मीटर से ये कैंसिल हो जाएगा, हमारे पास जो यूनिट आएगा वो क्या आएगा, रो मीटर आएगा, सॉरी ओम मीटर आएगा, ठीक है। तो यहाँ पर दिया गया है ओम मीटर, ठीक है। Conductor like metal and alloy have low resistivity, low resistivity लगभग ऐसा ten to the power minus eight ohm metre. Conductor वगैरह का लो रेजिस्टिविटी होता है, सिल्वर वगैरह का रेजिस्टिविटी बहुत कम होता है, इसलिए वो बहुत अच्छा गुड कंडक्टर है इलेक्ट्रिक करंट का। Insulator like rubber glass have high resistivity ten to the power twelve to ten to the power seventeen तक इसका होता है, ठीक है। तो ये चीज़ आई थिंक आपको समझ आ रहा होगा, ठीक है। आगे बात करते हैं रेजिस्टेंस इन सीरीज। अब कनेक्शन के बारे में बात करते हैं। पहले मैं देख लेता हूँ यहाँ पर क्या लिखा गया, उसके बाद फिर मैं आपको अपने से ये एक्सप्लेन करूँगा, ठीक है। When resistors are joined from end to end, अगर रजिस्टर, रजिस्टर ज्वाइन अगर होगा, जैसे एक यहाँ हो गया, फिर यहाँ हो गया, फिर यहाँ हो गया, फिर यहाँ हो गया, आप देख रहे हैं एंड टू एंड ज्वाइन है, तो इसी को हम लोग कहते हैं सीरीज, ठीक है। In this case the total resistance, इस केस में टोटल रेजिस्टेंस जो होगा of the system is equal to sum of resistance of all resistor in the system. मतलब टोटल रेजिस्टेंस, जैसे मान लेते हैं ये एक, दो, तीन, चार, ये मान लेते हैं आर वन, आर टू, ये आर थ्री और ये आर फोर। तो इसका टोटल रेजिस्टेंस जो होगा सीरीज का, रिजल्टेंट रेजिस्टेंस वो होगा R one plus R two plus R three plus R four. अच्छा, ये कैसे होगा, इसको कैसे हम लोग प्रूफ करेंगे, तो इस चीज़ को देखते हैं, ठीक है। अब देखिए यहाँ पर दिया गया तीन रेजिस्टेंस मैं मान लिया हूँ R one, R two, R three got connected in series. अच्छा, एक चीज़ बताइए, इसका potential across A to B क्या होगा, वी होगा, ठीक है। और अगर हम ए से बी की बात कर रहे हैं वी, अच्छा एक चीज़ बताइए, आप खुद से आप सोचेंगे इस चीज़ को कि अगर यहाँ तीन रेजिस्टेंस हैं, यहाँ आर वन है, ये are to है और ये आर थ्री है, तो यहाँ पर जो हमारा, अ, मतलब पोटेंशियल डिफरेंस या वोल्टेज कहें, ठीक है, वो क्या होगा, अलग अलग होगा, V one, V two, V three होगा, वी टू यहाँ आप कर लीजिए, ठीक है। मतलब कि potential difference across R one, R two and R three R इस इक्वल को हटा दीजिएगा, ठीक है, V1, V2 and V3। यहाँ पर वोल्टेज जो होगा वो डिस्ट्रीब्यूट होगा क्योंकि तीनों का तीनों सीरीज में है। जैसे कि आप तीन बल्ब को एक लाइन से आप लगा दीजिए तो पहला वाला जो बल्ब है वो बहुत बढ़िया से ग्लो करेगा, दूसरा वाला उससे कम ग्लो करेगा और तीसरा वाला जो होगा वो बहुत कम ग्लो करेगा, क्योंकि उससे पहले जो वोल्टेज है वो दूसरे बल्ब के द्वारा यूज़ कर लिया गया है। तो यहाँ पर जो हमारा V1, V2 और V3 जो V है वो डिस्ट्रीब्यूट हो रहा है तीनों रेजिस्टेंस के साथ, ठीक है। आई थिंक यहाँ तक आपको दिक्कत नहीं, लेकिन यहाँ पर करेंट तो एक ही जैसा है ना, current flowing through the combination is I, current में कोई चेंजेस नहीं आ रहा है, ठीक है। वोल्टेज तीन पार्ट में डिवाइड हो गया, V one plus V two plus V three is equal to V, और हमारा करेंट क्या है, सेम है, ठीक है। अब देखिए तो आगे हम लोग देखते हैं इस चीज़ को और डिटेल में समझते हैं। देखिए अकॉर्डिंग टू ओम्स लॉ अगर देखा जाए तो V1 जो है वो किसके इक्वल होगा, आई आर वन की, क्योंकि देखिए यहाँ पर मैं एक मिनट यहाँ आ जाता हूँ, ठीक है। देखिए इस चीज़ को यहाँ पर देखिए तो यहाँ पर अगर ये आर है, ये आर है, ये आर है, ये तीनों, हालांकि यहाँ आर वन, आर टू और आर थ्री आप कर दीजिए, ठीक है, R two and R three कर दीजिए, ठीक है, तीनों अलग अलग। यहाँ पर क्या माना गया है, जैसे जो आर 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 तीनों में इक्वल रेजिस्टेंस लिख दिया गया है, ठीक है। अगर वो आर वन, आर टू और आर थ्री भी हो तो कोई दिक्कत नहीं है, तीनों को अगर इक्वल रेजिस्टेंस हम लेंगे तब इसको इस तरीके से हम लिख सकते हैं, ठीक है। तो देखिए यहाँ पर अगर हम we one की बात करें, we one, तो यहाँ पर आई तो सेम है, तो V one is equal to क्या हो जाएगा हमारे पास, we one हो जाएगा I R one के इक्वल, we to क्या हो जाएगा I R to के इक्वल, और we three क्या हो जाएगा I R three के इक्वल, ठीक है, ये थ्री है, ठीक है। अब देखिए तो अगर हम टोटल V की बात किए थे तो क्या था, V one plus V two plus V three था, यही था। अब we one के जगह पे I R one आप लिख दीजिए, प्लस we to के जगह पे I R to लिख दीजिए, प्लस we three के जगह पे I R three लिख दीजिए, और ये जो V है वहाँ पर I R लिख दीजिए, ठीक है, I R S लिख दीजिए, क्योंकि ये सीरीज़ के बारे में बात कर रहे हैं। तो ये आई जो है, आई से ये सारे आई कट जाएंगे, क्योंकि अगर इसमें से हम कॉमन ले I R one, I R two और I R three में से अगर आई को कॉमन ले तो हमारा ब्रैकेट में R one plus R two plus R three हो जाएगा और आई से ये आई कैंसिल हो जाएगा, ठीक है। जैसे यहाँ आप देख सकते हैं, देखिए यहाँ पर वही चीज़ किया गया है, यहाँ पर क्या कर दिया गया है कि I R S और इसमें से क्या किया गया है कि आई को कॉमन कर लिया गया, R one plus R two plus R three, ठीक है। तो ये आई से आई कैंसिल हो गया, मतलब I R S is equal to R one plus R two plus R three, ये हो गया, ठीक है।
तो ये हमारा प्रूफ भी हो गया इसका। When the resistors are connected in series, the current flowing through each resistor is same and is equal to total current, ठीक है। ये चीज़ आपके लिए इंपॉर्टेंट है कि यहाँ पर क्या करंट सेम होगा, ठीक है। तो ये चीज़ आपको ध्यान देना है। चलिए आगे की ओर बढ़ते हैं। अब देखिए यहाँ पर अगर हम रेजिस्टर्स इन पैडलर के बारे में बात करें तो यहाँ पर पहले ये चीज़ को आप समझिए, ठीक है। ये जो है ये, अब देखिए तो यहाँ पर यहाँ आर वन है, यहाँ are to है और यहाँ आर थ्री है। अगर मैं आई की बात करूँ तो यहाँ पे आई तीनों में डिस्ट्रीब्यूट हो रहा है ना, वोल्टेज तो तीनों पास इक्वल होगा, V V V, ये तीनों में इक्वल होगा, लेकिन यहाँ I one हो जाएगा, यहाँ आई टू हो जाएगा और यहाँ I three हो जाएगा। I think ये चीज़ आपको समझ आ रहा होगा। मतलब कहने का ये है कि पैडलर कंडीशन में भी हमारा कांस्टेंट होगा और आई जो होगा करंट होगा डिस्ट्रीब्यूट, क्योंकि यहाँ तक करंट I था और ये तीनों में इक्वली डिस्ट्रीब्यूट हो गया, क्योंकि यहाँ पर तीन रास्ता है तो तीनों रास्ता में जाएगा, और जो सीरीज का था वो एक ही रास्ता है तो करंट तो सब में एक ही जाएगा, ठीक है। तो ऐसा कुछ। अब देखिए, अब जो हम लोग समझेंगे ये टॉपिक, ठीक है। अब दिया गया when resistors are joined in parallel the reciprocal of total resistance of the system is equal to the sum of reciprocal of the resistance of resistor. मतलब one by R P is equal to one by R one plus one by R two plus one by R three. अगर पैडलर में रहेगा तो रेजिस्टेंस को इस तरीके से ऐड करेंगे। मान लेते हैं, अ, जैसे मैं यहाँ पे एक ऐसा करके लिख देता हूँ, मान लेते हैं कि ये एक रेजिस्टेंस है या फिर रजिस्टर, आप जो भी कहिए, ठीक है, ये रजिस्टर है और तीसरा ये रजिस्टर है, ठीक है। तो अगर तीन रजिस्टर है, मान लेते हैं ये आर वन, ये are to और ये आर थ्री, तो one by R P means parallel क्या होगा, one by R one plus one by R two plus one by R three होगा, ठीक है। ये चीज़ आपको ध्यान देना है, ठीक है। अब देखिए इसको कैसे प्रूफ करेंगे। Let three resist-, resistor R one R two R three connected in parallel. अब यहाँ पोटेंशियल डिफरेंस क्या हो जाएगा, वी हो जाएगा, टोटल करंट आई है, लेकिन यहाँ पर आई जो है वो I one plus I two plus I three के इक्वल है, और रेजिस्टेंस क्या है R one R two and R three के across I one I two and I, I three है, ठीक है। ये चीज़ तो बहुत सिंपली आप समझ पाए हैं, ठीक है। अब देखिए ये तो खैर आप देख चुके हैं, अब यहाँ से आपको समझना है I one is equal to क्या हो जाएगा, I one is equal to V by R one हो जाएगा, I two is equal, I two is equal to क्या हो जाएगा, we by are to हो जा, हो जाएगा, और I three is equal to क्या हो जाएगा, V by आर थ्री हो जाएगा, ठीक है। ये तीन यहाँ पर दिया गया है, ठीक है। अब देखिए टोटल रेजिस्टेंस आर पी है तो V by आर पी, देखिए यहाँ पर V by R P is equal to क्या हो जाएगा, वी वन, सॉरी we तो वन ही है ना, ये ऐसा V by R one plus V by R two plus V by R three. अब V by आर पी, यहाँ से V को अगर कॉमन करेंगे तो one by R one plus one by R two plus one by R three हो जाएगा, ठीक है। अब ये V से V कैंसिल हो जाएगा, मतलब one by R P is equal to one by R one plus one by R two plus one by R three, ठीक है। अब देखिए एक मैं अगर कंडीशन लेता हूँ कि अगर दो आर वन और are to रहता, ठीक है, तो one by R P is equal to क्या होगा, one by R one plus one by R two. अब यहाँ से अगर आप सॉल्व करेंगे तो one by R P is equal to R one R two, ये दोनों एलसीएम निकालेंगे, ठीक है, और R two plus R one या फिर R one plus R two, ठीक है। अब देखिए तो हमको तो आर पी का वैल्यू चाहिए ना, तो इसका रेसिप्रोकल कर देंगे तो हमारे पास आएगा R P is equal to R one R two divided by R one plus R two, ठीक है। तो ये चीज़ हो गया। इसके आगे अगर देखा जाए the total current through the circuit can be calculated by adding the electric current through individual resistor, ठीक है। टोटल करंट अगर आपको मेजर करना है तो आप, क्योंकि सबका अलग अलग होगा तो सबको आप ऐड कर दीजिए, वही आपका आंसर हो जाएगा, ठीक है। अब ये जो इलेक्ट्रिकल एनर्जी है इसको हम लोग नेक्स्ट वीडियो में देखेंगे। थोड़ा बहुत और टॉपिक बच गया है, आज की इस वीडियो को यहीं पर एंड करेंगे। नेक्स्ट टॉपिक में हम लोग बात करेंगे electrical energy, electrical power, electrical, uh, power से रिलेटेड जो भी हैं और हीटिंग इफेक्ट के बारे में। ये दो तीन टॉपिक अभी बच जाएगा जिसको, अ, थर्ड पार्ट में, ये क्योंकि सेकंड पार्ट था तो थर्ड पार्ट में उसको कवर करेंगे। और उसके बाद एक न्यूमेरिकल, अ, क्वेश्चन पर बेस्ड एक पूरा वीडियो होगा लगभग 40 से 50 मिनट का, जिसमें इंपॉर्टेंट क्वेश्चन, अ, इस चैप्टर से रिलेटेड मैं करवा दूंगा। ओके, तो चलिए हम लोग नेक्स्ट वीडियो में मिलते हैं, तब तक के लिए गुड बाय, जय हिंद।